आज हमारा फिफ्ट टॉपिक रहने वाला है इंडियन आर्ट एंड कल्चर का ठीक है जिसका नाम है लेटर मूरल ट्रेडिशन्स ओफुली पहले के चाट टॉपिक आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे आपको पसंद भी आ रहे होंगे तो प्लीज अगर आपको ये चीजे पसंद आ रही है हमारी बनाई भी वीडियो पसंद आ रही है तो जादा से जादा शेर कीजिए लाइक कीजिए और लेटर मूरल ट्रेडिशन्स को पढ़ने से पहले हमें पहले पता होना चाहिए कि आखर ये मूरल्स होते क्या है ठीक है तो मूरल की अगर हम बात करें तो ये कोई भी ऐसा ग्राफिक आर्टवर्क जिसे की सीलिंग्स पे फ्लोर पे या फिर वॉल पे डिरेक्ली पेंट किया जाता होगा इन्हें क्या कहते थे मूरल्स कहते थे नाउ मूरल्स की बात करें तो इसमें चार तरह की टेक्निक्स जो है वो इन्वाल्व होती थी ठीक है पहली टेक्निक थी फ्रेसको दूसरी मुजाइक थर्ड वन ग्राफिटी और फोर्थ वन मैरू फ्लैज इनको में एक एक करके समझेंगे ठीक है ये चारो टेक्निक्स जो थी वो किसमें इन्वाल्व थी मूरल पेंटिंग्स में ठीक है फ्रेसको मुजाइक ग्राफिटी और मैरू फ्लैज अब इन्हें एक एक करके समझते हैं फ्रेसको के अगर बात करें तो फ्रेसको पेंटिंग का मतलब होता है कोई भी ऐसी पेंटिंग जिसे किसके साथ लाइम प्लास्टर के साथ बनाया जाता होगा ये लाइम प्लास्टर जो है पानी के साथ मिक्स किया जाता था ठीक है इन दोनों को मिक्स करके जो ये पेंटिक्स बनाई जाती थी और अगर हम इसका लेमेन लैंग्विज में मतलब समझे तो ये फ्रेश्ली लेट लाइम प्लास्टर से बनती थी ठीक है जो आम तोर पे गीला होता था ठीक है यह होगे फ्रेश्को पेंटिक्स नेक्स जो है मोजाइक मोजाइक पेंटिक्स की बात करें तो यह क्या होते थे यह पैटर्ण टाइप की इमेजिस होती थी पैटर्ण होते थे जिनने छोटे छोटे इर्रेगलर पीसी से बनाया जाता था कलरफुल स्टोन या ग्लास से irregular pieces use के जाते थे colorful stones के glass के या ceramic fine next is graffiti graffiti की बात करें तो ये written painted या फिर drawn किसम का art होता था जिने walls पे किया जाता था fine next is mirror flash mirror flash painting की बात करें तो basically ये होता क्या था एक painted canvas को fix किया जाता था किन पे दीवारों पे ठीक है किसकी मदद से किया जाता था एक adhesive की वज़े से मदद से जो कि काफी hard हुआ करता था ये इन paintings को stick कर देता था दीवारों पे ठीक है इसकी जीतने जादा hardness बढ़ती जाती रिड्राई होते होते ये उतना जादा क्या करता था images को fix कर देता था दीवारों पे fine तो ये चार types होगे murals के now जो हमने पढ़ना है that is कुछ important sides के बारे में जो की mural tradition से related है so इन में सबसे पहला नाम आता है बादामी का fine बादामी जो है ये करनाटका में है okay करनाटका जैसे कि आपको पता होना चीह कि ये जो बादामी state है करनाटका का ये पहले capital हुआ करता था चालूक्या डैनेस्टी का चालूक्या डैनेस्टी का ठीक है most important अगर हम specifically कहें तो western चालूक्या डैनेस्टी का ठीक है तो ये जो western चालूक्या डैनेस्टी थी it ruled here from 548 to 598 AD ठीक है western चालूक्या डैनेस्टी का ये रेन रहा था बादामी ओके now जो यहाँ पर important चीज़ नोट करने वाली है that is चालूक्या king मंगलेस्वरा इन्होंने बादामी केव्स को पैटरनाइस किया था fine कि बादामी केव्स को पैटरनाइस करने वाले king का नाम क्या था मंगलेस्वर ठीक है यहाँ पर आप क्या सकते हो मंगलेस्वर यहाँ पर भी लिख देता हूँ मंगलेस्वर और मंगलेस्वर fine now यहाँ पर एक केव पाई गई है that is केव नंबर 4 वहाँ पर देट मेंशन की गई है around 578-79 AD गी ठीक है दूसरी चीज़ यहाँ पर confirm होती है केव में कि यह जो टेंपल था इट वस डेडिकेटेट टू विश्नु fine और इससे यह साबित होता है कि जो चालूकियन डैनस्टी थी इस टाइम पर वो वैसनुव ट्रेडिशन को फॉलो करती थी ओके और इसी वज़े से जो है इन केव को वैसनुव केव नाम से भी जाना जाता है या विश्नु केव नाम से भी जाना जाता है अब अगर बात की जाएं इनकी पेंटिंग्स की तो बहुत ही कम फ्रेग्मेंट्स मिले हैं पेंटिंग्स के इनकी दिवारों पे या रूफ पे अगर बात की जाएं जारा तर जो पेंटिंग्स हैं वो पेंटिंग्स जो है वो पहले सीन्स को डिपिक्ट करती है राजा के पहले सीन्स को जो है खाफी सारी पेंटिंग्स जो यहां पे डिपिक्ट करती भी दिखाए गई है ठीक है ओल्राइट एक एक एक्जैम्पल ऐसी दी गई है मंगलिश जो किंग है उनके बड़े भाई कीरती वर्मन एक पैलेस में बैठे हुए दिखाए दिखाए दिए गई है ठीक है अपनी पतनी के साथ और अपनी फ्यूड्रेटरी के साथ एक दान्स सीन को देखते हुए उन्हें दिखाया गया ठीक है यहां पे इस चीज़ का काफी सादा इंपोर्टेंस हो जाता है कि यह जो डैनेस्टी जो है इनके एविडेंस मिले है इन जगाहों से इन केव से जिससे कि यह प्रूव मिलता है कि यह जो डैनेस्टी जो इस टाइम पर यहां पर रूल कर रहे हैं ओके जो आई सॉकिट्स दिखाए गए हैं किंग और क्वीन के काफी लार्ज है जो आईस हैं वो हाफ क्लोज दिखाए गई है ठीक है और लिप्स की बात करें तो यह थोड़े से प्रोटूडरिंग फॉर्म में दिखाए गई हैं ठीक है protruding form में दिखाए गए है किसमें इनी depictions में, fine, now moving on next जो माना topic है, that is murals ये murals under palavas, pandyas and chola kings fine अगर हम murals की बात करें तो ज्यादा reasonable हम लोगों को इसमें differentiation देखने को नहीं मिलती है pandyas, cholas और palavas तीनों ने paternize किया है ठीक है अगर हम बात करें mahindra verman की तो mahindra verman one इन्होंने 7th century में काफी सारे temples यहाँ पे construct करवाए है महिंदर verman की rain के अंदर यह temples कहाँ कहाँ construct करवाए गए है उनके names में आगे फर्दर लिख देता हूँ पना मलाई में मंडगा पट्टू में तोड़े से spelling वगेर अगर यहाँ वहाँ हो जाते हैं तो प्लीज आप errors को खुच चेक कर सकते हैं और कांची पूरम में fine जो temples बनवाए थे किसने बनवाए थे महिंदर वर्मन वन ने ओके अब इनकी rain की कुछ inscriptions हमें देखने को मिलती है जहाँ पर महिंदर वर्मन को अलग-अलग titles से बुलाया गया है ठीक है महिंदर वर्मन को अलग-अलग titles दिये गए है अब यह titles क्या है पहला title है विचित्र चिता जिसको अगर हम English में translate करें चूरिया कट में वर्मन कोंखफ की गए है छिसको आप पुली ऌसे मेंदी है जिसको अमेन है, तफ मैं तक क्या टाइGraर मग मंग आरतिस्ट and next is चैतियकारी चैतियकारी ओके चैतियकारी का मतलब है ample builder एक बार रिपीट कर देता हूँ number one is विचित्रचिता curious minded number second is चित्रकारा पुली tiger among artists and number third is चैतियकारी temple builder ओके alright now next is एक figure मिला हुआ है पना मलाई में basically एक female divinity का figure है यह जिसे बहुत ही gracefully जो है design किया गया है एक important feature है यह महेंद्र वर्मन के दोरान जो बनाई गई painting से उनका कुछ paintings जो हमें कांची पुरम temples में भी देखने को मिलती है कांची पुरम में जिनको patternize जो था वो पालवा kings ने किया था mostly यह जो patternize की गई थी यह राज सिम्हा दवारा की गई थी यह पालवा king थी ठीक है अगर हम देखें तो इनके कुछ traces ही हमें देखने को मिलते है ज्यादा pics जो है यह survive नहीं कर पा रही है survive नहीं की है अगर हम बात करें पांडियाज की तो पांडियाज ने sorry पांडियाज ने तीरू मलाईपूरम में तीरू मलाईपूरम में केवस है उनको पैटरनाईज किया था और एक और जगह है सित्तनवासल यहाँ पे कुछ जैना केवस देखने को मिलती है उनको भी पांडियाज नहीं पैटरनाईज किया था यहाँ पे important जो है that is सित्तनवासल तो हम सित्तनवासल केवस के बारे में पढ़ेंगे तो सित्तनवासल केवस की जो पेंटिंग है यहाँ की पेंटिंग्स आप सीलिंग्स पे देख सकते हो ठीक है काफी जादा clear दिखती है clear है visible है all right recognizable है ठीक है आप सीलिंग्स पे पेंटिंग्स देख सकते हो वरांडा में पेंटिंग्स देख सकते हो ठीक है और कुछ brackets जो है वहाँ पे भी आपको यह painting काफी अच्छे तरीके से visible है एक और चीज़ जो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा जो वरांडा के pillars है वरांडा के जो pillars है सितन वसल केव के यहाँ पे dancing figures दिखाए गए और यह जो dancing figures है यह कोई एक salisial nymphs के दिखाए गए ओके nymphs की अगर हम बात करें तो nymphs जो है वो हिंदी में देवियों को कहते है ठीक है अगर हम बात करें artistic imagination की in k paintings की तो जो faces the dancer के उनके चाहरे पर एक rhythmic wave दिखाए हुई है ठीक है दूसरी चीज आइस की बात करें तो आइस जो हैं थोड़ी सी elongated सी दिखाए हुई है in paintings में एक और example जो यहाँ पर मैं आपको देना चाहूँगा that is of ब्रियादेश्वर temple यह temple थंजावुर में है sorry दुबारा से लिख देता हूँ ब्रियादेश्वर temple थंजावुर में है ठीक है उसके इलावा गंगई कोंड़ा चोलापुरम और एक और टेंपल जो है that is दरसुराम यह चोला डैनेस्टी के patternized temples है ब्रियादेश्वर temple जो थंजावुर में है गंगई कोंड़ा चोलापुरम और दरसुराम जो है इन्हें patternized करने वाले टींग का नाम राजा राजा चोला एंड राजेंदर चोला है ठीक है दोनों जो है यह चोला डैनेस्टी के बड़े popular ruler रहें ओके चोला पेंटिंग्स की अगर हम बात करें तो चोला पेंटिंग्स आपको और भी सारी जगाओं को देखने में मिलती है ठीक है जैसे कि एक और जगाओ है नार्ता मलाई यहाँ पे भी आपको चोला पेंटिंग्स देखने को मिलती है ओके ब्रियादेश्वर टेंपल के बारे में एक और important चीज़ जो मैं आपको बता रहा था वो यह है कि यहाँ पे दो लेयर्स की पेंटिंग्स मिली है ठीक है जो इसकी दिवारें है ब्रियादेश्वर टेंपल की यहाँ पे दो लेयर्स आप पेंटिंग्स मिली है और जो अपर लेयर है यह लेटेस्ट है लगबग 16th century के अराउंड है ठीक है और इन्हें बनाने वाले जो लोग हुआ करते थे उन्हें नायकास कहते हैं ठीक है यह उस पेरियर्ड की लेयर मानी जाती है ठीक है अब इन पेंटिंग्स को अगर हम ध्यान से देखें तो इन पेंटिंग्स में हमें नेरेशन दिखती है काफी सारी चीज़ों की ठीक है जो की किस से रिलेटेट थी Lord Shiva से ठीक है For example, उनकी life से जुड़ी वी जैसे कि Lord Shiva जब कैलाश में थे ठीक है Lord Shiva जब नटराज की शेप में थे और Lord Shiva as त्री पुरान तक Spelling errors अगर आपको कहीं लगते हैं Please मुझे बता दीजेगा comment box में Lord Shiva in कैलाश Lord Shiva as नटराज and Lord Shiva as त्री पुरान तक ठीक है एक और चीज जो यहाँ पर देखने को मिलती है कि जो pattern थे राजा राजा और इनके mentor जो थे जिनका नाम कूरूवर था दोनों के आपको portrait देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर ठीक है उसके इलावा कुछ dancing figures जो है वो भी आपको यहाँ पर ब्रिदरश्वर temple में देखने को मिल सकते हैं ठीक है एक और चीज जो यहाँ पर discuss करना में को important लग रहा है that is कुछ paintings जो है वो हमें देखने पाए जाता है यहाँ पर 14th century की कुछ paintings जो है वो देखने को मिलती है जो विजे नगर style में बनी है ठीक है आप लोगों को अगर नहीं बता तो विजे नगर यह kingdom हुआ करता था और इसके founder का नाम हरी हरा एंड बुक का ठीक है इसी से related विजे नगर एंपाइर से related एक जगा है that is हमपी यहाँ पर काफी popular temple है that is वीरुपक्षा temple वीरुपक्षा temple की बात करें तो इसके ceilings पर इसके मंडपा पर आपको paintings देखने को मिलेंगी जिन पर dynastic narratives का काफी ज़ाधा impact है काफी सारी dynastic narratives जो हैं वो वहाँ पर देखने को आपको मिल जाएंगी उके उसके इलावा dynastic narratives के इलावा वीरुपक्षा temple में आपको महाभारत और रामायन के कुछ episodes भी जो हैं वो नारेट करते हुए दिखेंगे थ्रू पेंटिक्स पाइन ओके नाओ एक और जगा है जहाँ पे एक temple है that is लिपाक्षी ये हिंदुपूर आंदरपरदेश में पढ़ता है आंदरपरदेश ओके यहाँ पे आपको काफी सारी विजे नगर एमपायर से related विजे नगर style पेंटिंग्स देखने को मिलेगी ठीक है यह जो लिपाक्षी टेंपल है इसकी वाल्स पे आपको जो पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी वो रिलेटेड है शीवा से ओके अगर हम बात करें तो नाइका style पेंटिंग्स जारतर आपको 17th to 18th century के बीच में देखने को मिलेंगी 18th century के बीच में देखने को मिलेंगी most probably यह पेंटिंग्स जो आप कहां पर देख सकते हैं पाई जाती है स्री रंगम ओके तीरूबर एंड लास्ट इस तीरूपर कुन्रम ओके तीरूपर कुन्रम के अगर हम बात करें तो जो पेंटिंग्स यहां पर पाई गई है यह पेंटिंग्स जो है 14th और 17th century के यहां पर जारत जो description दिखाए गई है वो किस से related है life of वर्दमान वहावीरा ओके नायका पेंटिंग्स में अगर हम देखें तो नेक्स पेट पे बता देता हूँ नायका पेंटिंग्स में महावीर की life के इलावा महा भारत रामायन या रामायना उसके इलावा कृष्ण लीला के भी depiction देखने को मिलती है ओके नाव तीरुवर की अगर हम बात करें तो तीरुवर में कुछ पेंटिंग्स मिली है जिसमें narration जो है वो देखने को मिलती है ठीक है मुचु कुंडा की story की ओके तीरुवर में मुचु कुंडा stories की narration देखने को मिलती है ओके नाव कमिंग टू अनधर पॉइट कुछ पेंटिंग्स जो है हम लोग चिदाम ब्रम में भी देखते है ओके यहाँ पे जो पेंटिंग्स है उसमें जो narration दिया गया है वो Shiva और Vishnu से related है कुछ examples दे रहता हूँ मैं आपको for example Shiva as Bhikshatrana is shown depicted in Bhikshatrana Murti is depicted in these paintings and Vishnu as Mohini is depicted as Mohini ok यह delete हो गया दोबारा से यहाँ लिख देता हूँ Shiva as Bhikshatrana Murti and Vishnu as Mohini ok now coming to Kerala Mural ok Kerala Mural की अगर हम बात करें तो 16 से 18 सेंचरी के बीच में यह Mural जो है काफी जाधा Evolve हुए ठीक है जियारा तर जो इनकी टेकनीक थी वो देखने को मिली Pictorial ठीक है Pictorial Language का इनने काफी जाधा इस्तेमाल किया है जियारा तो जो पेंटिंग्स है वो कहाँ पर देखने को मिलती है Shrine की Walls पे Cloister Walls पे Temple की Cloister का अगर मतलब समझना है तो Cloister जो है एक ऐसी जगा होती है जहाँ पे Religious Seclusion की जाती है For example Monastery Cloister का मतलब क्या है A Place of Religious Seclusion अगर हम Kerala Murals की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो Narratives है जो Narratives दिये गए है वो ज्यारतर हिंदू Mythology से लिए गए है जो की popular थे कहरला में काफी जादा उस टाइम पे Most importantly महाभारता से काफी सारे Narratives जो है वो लिए गए है और रामायना से भी ठीक है जो Narratives है हिंदू Mythology के जो उस टाइम पे कहरला में popular थे जिनके example के है महाभारता एंड रामायना ठीक है अगर बात कीज़े है लगबग 60 sites आज तक मूरल पेंटिंग्स की मिली है इस बात को ध्यान में रखेगा कि लगबग 60 sites जो है आज तक 60 से ज्यादा ही लगबग जो है आज तक मिली है और यह तीन जगाओं पे मिली है ठीक है अब यह कहां कहां पे मिली है मैं आगे लिख देता हूँ पहला जो है Dutch Palace Kochi ओके next is Krishna Pooram Palace sorry Krishna Pooram Palace ठीक है जगा का नाम कायम कुलम third one is Padmanabhapuram Padmanabhapuram Palace ओके यहाँ पे लगबग 60 से ज्यादा Mural Paintings देखने को मिली है ठीक है अगर हम Tradition की बात करें तो Mural Paintings की Tradition आज भी Exist करती है ठीक है Mural Paintings की अगर हम बात करें तो यह जो Tradition है Still exist करती है Sorry Still exist करती है इंडिया के अलग-अलग हिस्सों में ठीक है For example अगर हम बात करें तो Gujarat and Rajasthan में Gujarat and Rajasthan में इस Tradition को पिथोरो बुलाया जाता है ओके बिहार की बात करें बिहार का एक रीजन है मिथिला रीजन वहाँ पे इसे मिथिला पेंटिंग के नाम से जाना जाता है Another example is वारली पेंटिंग जो की महरास्ट्रा में Tradition follow किया जाता है ठीक है? काफे important है इनने याद रखेगा So friends आज के topic यहीं तक का था Hopefully आपका Mural paintings पे जो concept है वो clear हो गया होगा वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसे like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और जादा से जादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि हमें और encouragement मिले हम ऐसी वीडियो आपके लिए लेकर कि यह तो एक सब्सेदों में दोके सा अजय कर दो होग